गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और अभी सुबह का टाइम है तो जैसे मैं मंदिर वगैरह से आ चुकी हूँ और कपड़े वगैरह मैंने लगाए थे तो वो धुल चुके हैं, सुबह ही लगाए थे, धुल चुके हैं। और मैंने आज सर धोया इसलिए मैंने हेड कवर कर रखा है क्योंकि यहाँ पे भी बहुत धूल उड़ती है, क्योंकि मेट्रो वगैरह का आसपास में ही कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है इसलिए। तो जैसे कि सर्दियों में तो बाल फिर भी मैं ड्रायर वगैरह <laughs> यूज़ कर लेती थी, अभी गर्मियों में बिल्कुल हिम्मत नहीं होती, इतनी गर्मी होती है अभी दिल्ली में तो खास करके। और छत हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी गंदी होती है तो उसको फ्रीक्वेंटली हमें साफ़ करना पड़ता है। और ये मेरा जो तरीका है ना वाइपर वाला, ये मुझे अभी तक का सबसे अच्छा तरीका लगता है। झाड़ू से वैसा लगता था ना बैठ बैठ के एकदम हालत ख़राब हो जाती थी। उसके बाद बालकनी में आई हूँ, बालकनी में भी पौधे बहुत ही ज़्यादा वो हो जाते हैं। और ये वाला जो फ्लोर है ना, इस पर बिल्कुल ही जंगल सा बन रखा है। तो ये एक्चुअली कमल जी मैनेज करते हैं, लेकिन उस उनके पास भी ज़्यादा टाइम नहीं होने की वजह से ये जंगल जैसा हो रहा है। तो इसको भी मैंने मनी प्लांट वगैरह को सही से मैनेज करना पड़ेगा क्योंकि ये बिल्कुल ही उलझ से गए और जो नीचे लटक रहे थे उन सबको भी ऊपर हमने खींचा तो वो सही से नहीं मेरे से खींचे। तो इन सबको मैं अच्छी तरीके से वॉश कर रही हूँ, फिर बालकनी अच्छी तरीके से धोऊँगी। ये सेकंड फ्लोर की बालकनी है हमारी। और जैसे कि सुबह उठने के बाद मेरे पास काफ़ी सारा टाइम होता है ब्रेकफास्ट वगैरह बनाने के बीच में, मतलब पूजा वगैरह करने के बाद, तो उस टाइम पे मैं ये थोड़ा बहुत साफ़ सफाई का काम कर लेती हूँ एक्स्ट्रा। और पोछा तो मैंने अंदर पूरा लगाया था, लेकिन बालकनी वगैरह मैंने नहीं साफ़ करी थी, तो बालकनी पूरा इसे मैं साफ़ कर रही हूँ, पौधे भी साफ़ कर रही हूँ। फिर नीचे पानी जाएगा तो नीचे वाली बालकनी में ही साफ़ करना होगा। तो खैर ये चलता रहता है। तो सुबह अगर हम जल्दी उठते हैं ना तो ये सब चीज़ें हमारी मैनेज हो जाती हैं। और जैसे कि हम लोग का तीन फ्लोर का घर है और छत वगैरह भी है, तो सबको खुद ही साफ़ करना होता है, तो इस सब के लिए टाइम चाहिए। तो जल्दी उठने से ये सब चीज़ें मैनेज हो जाती हैं, क्योंकि उसके बाद मतलब सुबह उठने के बाद बहुत सारा टाइम हमारे पास बच जाता है जल्दी। और उसके बाद जो पानी नीचे आया था तो पानी सुबह तो वैसे मैंने बाहर की सफाई की थी, लेकिन जैसे मनी प्लांट मैंने झाड़ा था ना तो उसमें से पत्ते जो सूखे निकले थे वो घर के आगे गिरे हुए हैं और थोड़ा बहुत पानी गिरा हुआ है, पानी का तो कोई नहीं। और उन पत्तों को भी मैं पूरा साफ़ कर लेती हूँ। और मेरे कपड़े गीले हो चुके हैं ऑलमोस्ट, क्योंकि मैंने बालकनी बहुत ज़्यादा धोया, दूसरी मंजिल की बालकनी जो पहली मंजिल की थी उसको बहुत ज़्यादा पानी से दीवार वगैरह साफ़ की, तो मेरे कपड़े ऑलमोस्ट गीले हो चुके हैं। तो फिर अब कपड़े चेंज करने पड़ेंगे, फिर मैं ब्रेकफास्ट बनाऊँगी। और ये बाहर मैं झाड़ू लगा रही हूँ, जो पत्ते वगैरह घर के आगे गिरे हुए थे वो अच्छे नहीं लग रहे थे, तो बस इस झाड़ू को साफ़ करना पड़ेगा पानी से <laughs> क्योंकि मैंने इसी झाड़ू से लगा दिया है। तो चलिए अब मैं कपड़े वगैरह चेंज करूँगी और और उसके बाद फिर ब्रेकफास्ट वगैरह बनाऊंगी। तो काफ़ी देर मैंने काम किया है, जिसकी वजह से मेरी स्किन पे मुझे काफ़ी <laughs> पसीना आ रहा था, तो मैंने पहले पानी से मुंह धोया। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी Mamaearth का बीटरूट हाइड्राफुल सीरम, जिसमें कि 92% इंस्टेंट हाइड्रेशन मिलता है और हेल्दी पिंक ग्लो मिलता है।
और इसमें बीटरूट है, हाइलुरोनिक एसिड है और सबसे अच्छी बात है कि गर्मियाँ हैं तो इसका फार्मूला जो है लाइट वेट है, नॉन स्टिकी है, जिसकी वजह से कि आपको स्किन में आपको चिपचिपाहट नहीं लगती और काफ़ी हल्का लगता है। ये नहीं लगता कि कुछ स्किन पे अलग से आपने लगा रखा है। और इसमें बीटरूट है जो कि हमारे स्किन को नेचुरल पिंक ग्लो देता है और हाइलुरोनिक एसिड है वो स्किन को हाइड्रेटेड रखता है। अभी जैसे समर्स हैं तो हमें लगता है कि हमारी स्किन हाइड्रेटेड भी रहे और चिपचिपी भी ना हो, ऑयली भी ना हो, तो उसके लिए बेस्ट सोल्यूशन है। तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि Mamaearth एक नेचुरल इंडियन ब्रांड है और इसके सभी प्रोडक्ट्स नेचुरल हैं और ये मेड सेफ सर्टिफाइड है, साथ ही डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा टेस्टेड है और उसके अलावा हर टाइप की स्किन के लिए सूटेबल है, तो आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। और उसके अलावा जैसे अभी धूप तेज़ रहती है तो मैं यूज़ कर रही हूँ Mamaearth का बीट रूट हाइड्राफुल Sunscreen और इस Sunscreen के भी मेन इंग्रेडिएंट बीट रूट और हाइलुरोनिक एसिड है और ये S P F fifty P A four times plus है, मेड सेफ सर्टिफाइड है, डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा टेस्टेड है और सबसे अच्छी बात है ऑयल फ्री है, जो कि गर्मियों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये हमारे स्किन को हाइड्रेटेड रखता है और इसके साथ ही सन की हार्मफुल रेज से भी हमारी प्रोटेक्शन करता है, जिससे कि हमारी स्किन लंबे समय तक यंग लगती है। और Mamaearth की ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वो अगर आप डाउनलोड करते हैं तो जो भी ऑफर्स आते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा और उसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। Mamaearth के प्रोडक्ट्स आपको ऑनलाइन तो मिल ही जाएंगे, साथ ही में आजकल Mamaearth के काफ़ी सारे ऑफलाइन स्टोर खुले हैं तो वहाँ से भी आप परचेज़ कर सकते हैं अगर आपके एरिया में कोई आसपास में ऑफलाइन स्टोर हो तो, नहीं तो ऑनलाइन तो कर ही सकते हैं आप परचेज़। और स्क्रीन पे मेरा कूपन कोड दिख रहा होगा, वो यूज़ करेंगे तो Mamaearth की वेबसाइट पे आपको ट्वेंटी परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको Mamaearth के Beetroot serum और Sunscreen का लिंक दे दूँगी। और मेरी स्किन मुझे काफ़ी अच्छी लगी Beetroot serum और Sunscreen लगाने के बाद। और Mamaearth आपकी सुनता है, इसलिए आप उनकी प्रोडक्ट्स यूज़ करें और अपना फीडबैक शेयर करें, जिससे कि उन्हें हेल्प मिलती है अपने प्रोडक्ट को और इम्प्रूव करने में, बेटर करने में। जैसे कि उन्होंने अपना ऑनियन शैम्पू पहले से काफ़ी इम्प्रूव किया है हमारे इनपुट के बेसिस पे, और साथ ही वो अपने प्रोडक्ट्स रेगुलर बेसिस पे अपग्रेड करते रहते हैं। तो चलिए अब किचन में आ चुकी हूँ और मैंने ये इसमें जो चॉपर होता है ना, मिनी चॉपर, उसमें टमाटर और ये शिमला मिर्च सबको अच्छी तरीके से चॉप कर लिया है। और जैसे आप लोग सूजी वाले पूछ रहे थे ना, तो मैं बताती हूँ कैसे बनाती हूँ। मैं उसमें कुछ नहीं डालती, उसमें दही वगैरह नहीं डालती, बहुत सॉफ्ट बनता है। और ये मैंने उसको क्या बोलते हैं, बीटरूट या चुकंदर, इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। और बच्चे चक्कर है ना कि खाना नहीं चाहते बिल्कुल बीटरूट या कोई भी अच्छी चीज़ नहीं खाना चाहते जो हेल्दी हो, तो इसलिए तरीका निकालना पड़ता है बच्चों को खिलाने का। और यश को <laughs> ये चीज़ बहुत पसंद आ रही है सूजी की, मैंने सोचा चलो इसी बहाने उसको जो सब्जियां नहीं पसंद है वो खिला दूँ। और इसमें मैंने नमक, चाट मसाला, थोड़ी सी काली मिर्च डालूँगी, थोड़ा सा धनिया पाउडर चाहें तो डाल दें क्योंकि धनिया पाउडर का अलग ही टेस्ट आता है, नहीं तो ज़रूरी नहीं है, नहीं तो काली मिर्च और कोई भी ऐसा मसाला जो आप जैसा फ्लेवर आप चाहें, जैसे कि कई लोग पाव भाजी पसंद करते हैं तो वो मसाला डाल सकते हैं, पानी पूरी मसाला डाल सकते हैं।
जो इस टाइप का चटपटा मसाला होता है ना, वो उसमें आप ऐड कर सकते हैं, वो फ्लेवर आ जाएगा। इसको वैसे अगर आपके पास टाइम हो तो आधे घंटे रख दें, नहीं तो पंद्रह बीस मिनट तो छोड़ ही दें। उसके बाद मैं चटनी बना रही हूँ। चटनी के लिए मैं नारियल को अच्छी तरीके से बारीक कट कर लूँगी। उसके बाद हरी मिर्च और थोड़ा सा कड़ी पत्ता जो अपने पौधे का होगा वो थोड़ा सा डाल दूँगी बाद में। और धनिया पत्ता मैंने कट कर लिया है। और बस ये हो गया हमारा। और एक टमाटर इसलिए डाल रही हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाए चटनी और थोड़ा टेस्ट अलग हो जाता है। तो बस इन सबको पीस लूँगी और तब तक ये हमारा बैटर तैयार हो जाएगा जब तक चटनी पीसूँगी। फिर एक पैन में मैंने पानी लिया है और पानी को, के ऊपर एक मैंने कटोरी रखी है, उसमें भी पानी फिल कर दिया जिससे कि कटोरी ऐसे फ्लोट ना हो पानी में। इसके बाद फिर मैंने प्लेट में घी लगाया है, अच्छी तरीके से घी की कोटिंग करी है और जो बैटर हमने तैयार किया था ना उसको हम इसमें डाल देंगे। तो ये आप चाहें तो दही ऐड कर सकते हैं या कुछ भी खट्टा ऐड कर सकते हैं और इनो वगैरह चाहें, पर मुझे तो पता नहीं, मुझे मन नहीं करता इनो वगैरह खाने की चीज़ों में डालने का, तो इसलिए मैं कभी नहीं डालती हूँ। पर हाँ, कुछ ऐसी भयंकर सी चीज़ बनाऊंगी कभी जिसमें डालना पड़े तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसलिए नहीं डालती, मैंने आज तक नहीं डाला है। और उसके बाद ये बैटर को मैंने इसमें स्प्रेड कर दिया और दही चाहे तो डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला, लेकिन बिना दही के भी बहुत स्पंजी बनता है। बस इसको मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको 20 से 22 मिनट पकाना है। 20 मिनट पका लें, बहुत है। उसके बाद हम इसे बंद कर देंगे। थोड़ा सा जब इसका टेम्परेचर कम होगा, थोड़ा सा ठंडा होगा, तब हम इसको निकालेंगे कट करके। और उसके बाद तड़के के लिए मैंने हरी मिर्च और करी पत्ता घर का सुखाया हुआ और सरसों लूँगी। तो आप चाहें तो इसमें तड़का और चीज़ों का, सब्जियों का भी लगा सकते हैं, लेकिन सब्जियां हमने इसमें ऑलरेडी डाल रखी हैं तो सब्जियों का तड़का मैं नहीं लगा रही हूँ। इसको इस तरीके से हम काट लेंगे। और अगर आपके पास है ना सिलिकॉन का ये स्पैचुला हो ना, तो इससे बहुत ईजीली निकल जाता है। नहीं तो अगर हम जैसे स्टील वगैरह की करची से निकालते हैं ना तो थोड़ा सा दिक्कत आती है, तो आप इसलिए थोड़ा ठंडा होने पे निकालें। उसके बाद ये जो तड़के के लिए मैंने निकाला था ना, ये सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे। तो इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। कभी ट्राई करें, क्योंकि जैसे कुछ वीडियो में आप लोगों ने पूछा था कि इसको डिटेल में बताने के लिए, तो इसमें मैंने अलग-अलग चीज़ें ऐड कर देती हूँ। ये लाल कलर इसलिए लग रहा है क्योंकि इसमें मैंने बीटरूट डाला है। और जैसे यश को कोई चीज़ पसंद आती है ना, तो कुछ दिन वो बार-बार बोलता है यही बनाओ, फिर उसके बाद उससे उसका मन उठ जाता है, फिर बोलता है फिर कुछ और बनाओ, फिर वो चीज़ अच्छी लगती है, फिर <laughs> कुछ दिन सेम चीज़ बनवाता है। तो इसको फिर हमें पलट देना है। इसको हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही इस तरीके से पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है इसको, पाँच से पाँच मिनट काफ़ी हैं, मैक्सिमम सात मिनट तक इसको हल्का हल्का बस पलटते रहना है, जिससे कि अच्छी तरीके से इसका फ्लेवर आ जाए। और घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। बस हमने इसको स्टीम किया था, थोड़ा सा तड़के में घी डाला है और ये बन के तैयार हो गया है। चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं और इसके साथ बटर मिल्क।
और ये बहुत सॉफ्ट बनते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। और ये कड़ी पत्ता है जो कि मैंने भरपूर मात्रा में डाला है। तो चलिए अब हम थोड़ी सी बाकी की सफाई कर लेते हैं। जो ब्रेकफास्ट के बाद का जो टाइम होता है ना, वो टाइम मेरे पास फिर फ्री होता है, तो उसमें मैं वैसे बुक्स वगैरह पढ़ती हूँ थोड़े बहुत, जैसे कपड़े लाती हूँ छत से, क्योंकि नौ बजे तक कपड़े हमारे सूख जाते हैं तो वो छत से लाने होते हैं, तो वो सब मैं ला चुकी हूँ। और उसके बाद जो बाकी की डस्टिंग है ना, क्योंकि सुबह के टाइम में बाकी की डस्टिंग मैं इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि सुबह सुबह का जो टाइम होता है वो मुझे लगता है कि जो काम चल रहा है वो उस हिसाब से चलना चाहिए। एक्स्ट्रा काम जैसे डस्टिंग वगैरह ये बाद में एक्स्ट्रा टाइम पे कर लेती हूँ मैं। तो जैसे किचन वगैरह की ग्रिल है, इस सब में तो मज़ेदार धूल आती है, धूल क्या चिपचिपापन आ जाता है, तो उस सबको मैं साफ़ कर रही हूँ। तो ये सब काम ऐसा है ना कि कितना भी कर लो ना, पता नहीं लगता कि हम काम कर रहे हैं, लेकिन टाइम लग ही जाता है। और अगर जैसे कि कोई देखे ना, हस्बैंड कहेंगे पूरे दिन करती क्या हो, पूरे दिन यही सब चलता रहता है। खैर ये जो खिड़कियों के जो ग्रिल है ना, पता नहीं ये जो हम लोग के पहले जो जिन्होंने मकान बनाया था ना, जो मिस्त्री वगैरह, वो लोग खुद से पसंद करके लाए थे। तो चलिए थोड़ी इधर साफ़ सफाई हो गई। और अब मैं दिखाती हूँ, Amazon से मैंने सेल में जो बेडशीट्स ली थी ना, तो मैंने बेडशीट्स ली हैं, बेडशीट नहीं बेडशीट्स ली हैं। <laughs> क्वांटिटी अभी नहीं बताऊंगी आपको क्योंकि यार रिश्तेदार भी देखते हैं इसलिए। तो ये बेडशीट जो है ये बहुत ही अच्छी है, प्योर कॉटन है और डबल बेड की है। तो मेरा मेरे जो मैट्रेस है इसकी हाइट जो है आठ इंच है और ये दोनों साइड अच्छी तरीके से टकिन हो रही है, दोनों के चारों साइड अच्छी तरीके से टकिन हो रही है। मैं इसका लिंक आपको दे दूँगी क्योंकि बाद में आप लोग मांगते हो ना, तो मैं पहले ही बता दूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। और Amazon की इन हाउस ब्रांड की है, तो इसकी क्वालिटी का तो मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि अच्छी ही होगी, क्योंकि मैंने और भी बेडशीट मेरे पास बहुत सारी हैं। तो इसकी क्वालिटी अच्छी है, कॉटन है और गर्मियों में थोड़ा सा मुझे शांति वाला कलर चाहिए था, थोड़ा सा अच्छा भी लगे, वाइब्रेंट भी लगे और थोड़ा शांति भी पड़े, इसलिए मैंने ये ली है। और अब मैं यश की अलमारी सही कर रही हूँ, जो कि मैंने उसको काफ़ी टाइम से कह रही थी कि अपनी अलमारी सही करने दो, लेकिन वो मान ही नहीं रहा था। तो अभी लंच बनाने में टाइम है, मैंने सोचा सही कर देती हूँ। और जब उसका फेवरेट ब्रेकफास्ट बनता है ना, जब उसको कुछ अच्छा बना के खिलाती हूँ, फिर वो मान जाता है, जबकि वो अपनी कबर्ड टच नहीं करने देता। और अभी तक उसने सर्दियों के कपड़े टांग रखे थे नीचे वाली अलमारी में, और उसकी ऊपर वाली अलमारी का तो मुझे पता नहीं, वैसे अलमारी आजकल कोई नहीं बोलता, लेकिन यहाँ पे बोलते हैं तो मज़ा आता है यार। तो उसके ऊपर वाले कबर्ड का तो मुझे नहीं पता उसने क्या कर रखा है, तो वो भी देखूँगी। और ये ये सारे विंटर वियर इसने अभी तक टांग रखे थे, और मैं डेली बोलती थी सही कर लो सही कर लो, या मुझे करने दो, तो मना कर देता था। अभी फाइनली तैयार हो गया। फिर मैंने उसको बोला था कि कुछ कपड़े मैं आपके डिस्कार्ड करने वाले वाले जो होंगे वो भी कर दूँगी, तो वो भी मान गया। मैंने कहा वाह सही है यार, कुछ भी <laughs> इस टाइप की चीज़ें, अच्छी चीज़ जो उसको पसंद आए वो बनाओ और उसे अपनी बात मनवाओ। और जीन्स कह रहा था मेरे पास एक ही है। अब अभी मैंने देखी है ये सब सारी जीन्स उसने बिल्कुल ही ऐसे बना के रखा हुआ था मोड़ माड़ के, और ऊपर वाली कबर्ड में भी इसके हैं।
और कुछ जीन्स ऐसी हैं जो ऊपर वाले में जो उसने बिल्कुल पहनी भी नहीं है और कह रहा था एक ही जीन्स है। वही मैं सोच रही थी कि <laughs> इसके पास एक ही कैसे है। तो इसकी मैंने कुछ टी शर्ट्स निकाली हैं, उन्हीं कपड़े मैंने सारे इसके जैकेट्स वगैरह इसमें ऑर्गेनाइज़र में रख दिए हैं। और ऊपर वाले कबर्ड के लिए भी परमिशन लेनी पड़ेगी मुझे किसी दिन, क्योंकि वो खुद अगर सही करता भी है ना तो उतना सही से नहीं कर पाता। बच्चे बच्चों कितना करेंगे। और ये मैंने इसकी ऑलमोस्ट मैनेज कर दी है। पहले तो ऐसा लग रहा था कि समझ में ही नहीं आ रहा था कि कहाँ कोई कपड़े हैंगर पे टंगे हुए, कोई गिर रहे, कोई ऐसा लग रहा था कि अलमारी से कूद जाएंगे नीचे। <laughs> और ये कुछ कपड़े ये ऊपर वाली कबर्ड में, और ये कुछ कपड़े मैंने यश के डिस्कार्ड किए हैं। तो अभी फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद खाना बनाने जाऊंगी। तो आज मैंने अपना एक काम जो मेरा पढ़ने का काम होता था वो मैंने अभी छोड़ दिया, जिससे कि मेरा ये सब काम निपट गया। तो चलिए अब मैं जा रही हूँ लंच बनाने, तो मिलती हूँ नए व्लॉग में, तब तक।